Hi everyone and welcome to educaptain. So यार आज एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात करने वाला हूँ। आप लोगों की बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रही थी कि सर हमें समझ में नहीं आ रहा है कि हम अपने बोर्ड्स और अपने एंट्रेंसेस के लिए नोट्स कैसे बनाएं। तो मेरे भाई इसी पे मैं प्रॉपर आपको तसल्ली से गाइड करूंगा। सबसे पहली चीज़, अगर किसी भी स्टूडेंट को ये लग रहा है कि नोट्स बनाने क्लास ट्वेल्थ के अंदर इंपॉर्टेंट नहीं होते, आपके पास इतना समय नहीं है, मेरे भाई एंड डेज के अंदर रिवीजन के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें होंगी। जब आप अपने हाथ से किसी नोट्स को लिखते हो, किसी कॉन्सेप्ट को लिखते हो, तो उसकी रिटेंशन जो है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आपके माइंड के अंदर वो कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा लंबे समय तक रहता है। तो मेरे भाई इस भ्रम में बिल्कुल नहीं रहना है, आपको डिटेल्ड बहुत अच्छे नोट्स आप लोगों के जो है वो बनाने हैं। अब इसमें सबसे पहली चीज़ जो आप लोगों को लगता है कि अपने बोर्ड्स के जो हमारे नोट्स है वो अलग बनाएंगे और अपने एंट्रेंसेस के नोट्स को अलग बनाएंगे। अगर मैं मोटा मोटा देखूं जरा तो थोड़ा ध्यान से देखना, आपके डोमेन सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपके बोर्ड में भी आने और एंट्रेंस सिर्फ एक इकलौता ऐसा एंट्रेंस है सी यू ई टी, जहां पे वही नोट्स आपके यूज होंगे। बाकी अगर आप जनरल टेस्ट देते हो या फिर आप I P MAT Indore, Rohtak, JIPMAT देते हो तो आपके सब्जेक्ट ही बिल्कुल अलग हो जाते हैं। वहां पे आपका quantitative aptitude, logical reasoning, verbal ability, तो इनके तो नोट्स आपके अलग बनेंगे ही, लेकिन वो सब्जेक्ट्स जो कि आपके एंट्रेंस और आपके बोर्ड्स दोनों में कॉमन है उसकी आपको सिंगल कॉपी ही बनानी है। अदरवाइज होगा क्या, काम की डुप्लीकेसी होगी और वर्क बहुत ज्यादा रहेगा आप लोगों के पास। तो इसलिए सिंगल नोट्स बनाओ, उसी को साक्षी मान के कि अब एक बात बताओ ना, अगर मैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर कह रहा हूं तो A square plus B square plus two A B boards में भी वही रहना है, एंट्रेंस में भी वही रहना है, चीजें बदल थोड़ी ना जाएंगी। तो दोनों की अलग अलग कॉपी बनानी क्यों है, एक ही कॉपी बनाओ आप सबसे पहले तो। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज अभी इन दिनों ना बहुत ही ज्यादा चलन के अंदर है डिजिटल नोट्स, कि हम तो डिजिटल नोट्स बनाते हैं, हम तो फोन के अंदर लिख लेते हैं, हम तो, अ, वो है ना वो आई, अ, आईपैड के अंदर जो है सर लिख लेते हैं। भाई इन सब चीजों के अंदर मत पड़ना। मैं आपको पर्सनल एक चीज ये जो है बता रहा हूं, आप नोट्स को जब तक हाथ से नहीं लिखोगे ना वो मजा आएगा ही नहीं। इसके पीछे का रीजन बताता हूं। फाइनल पेपर के अंदर जो आप लोगों को चीजें लिखनी है ना वो पेपर पे लिखनी है, पेन से। बात आई समझ में? तो हैबिट अपने ब्रेन और अपने हाथों की अभी से ऐसे ही बनाओ कि आपको पेपर पे लिखने में कहीं कोई दिक्कत ना आए, नहीं तो हैंडराइटिंग का बड़ा पंगा आ जाता है। क्यों? क्योंकि पेपर पे हम कंपैरेटिवली थोड़ा सा ज्यादा प्रेशर मारते हैं, स्क्रीन्स पर, टैब पे हम उतना प्रेशर नहीं मारते हैं। तो अल-, अगर आप कंफर्टेबल हो तो ओके वाली बात है, बट ज्यादातर बच्चे नहीं कंफर्टेबल होते, तो दूसरों को देखकर उस डायरेक्शन में घुसने की कोशिश मत करो कि वो डिजिटल नोट्स बनाता है उसके लिए तो बड़ा आसान रहता होगा, उसके लिए तो कुछ नहीं। पेन एंड पेपर से बेस्ट कुछ भी नहीं है, मेरे से लिख के ले लो वाली बात आप। अब तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपके जो नोट्स होने चाहिए ना वो सबसे पहले दो टाइप के आपको नोट्स बनाने। सबसे पहला टाइप होना चाहिए आपका डिटेल्ड सिंप्लीफाइड नोट्स, मतलब कि भाई आपने एक चैप्टर पढ़ा, उसका कोई भी टॉपिक पढ़ा है तो उस टॉपिक को अपनी लैंग्वेज में, अपनी भाषा के अंदर, मतलब कि अपनी इंग्लिश के अंदर, जिस भी लेवल पे आप इंग्लिश लिखते हो उसी लेवल पे इंग्लिश लेके जाके उसको सिंप्लीफाइड तरीके से जो है आपको लिखना है और उसी कॉन्सेप्ट के अंदर आपके तीन चार कलर्स जो है वो यूज होने चाहिए। आपका ग्रीन कलर भी आप यूज करो, रेड कलर भी यूज करो, ब्लू एंड ब्लैक के चार कलर्स मैं बता रहा हूँ, इनसे अपने नोट्स बनाओ। कुछ इंपॉर्टेंट है तो वहां पे स्टार मार्क करके रखो। इससे होता क्या है, जब आप चीजें रीड करते हो ना तो आपको चीजें बहुत आसान दिखती है, कलरफुल आपके नोट्स रहते हैं, चीजें बहुत हाईलाइटेड दिखती है। हाईलाइटर्स का बुक के अंदर काफी ज्यादा इस्तेमाल करो तो ये चीजें जो है ना आपके नोट्स को निखारेंगी, प्लस आपके एंड टाइम में रिवीजन करने में बहुत हेल्प करेगी। देखो नोट्स का सीधा सीधा सा ताल्लुकात सिर्फ यही है कि एंड टाइम पे आपको रिवीजन में मजा आ जाए। उसी के साथ आपको क्या करना है, जो भी आपने कॉन्सेप्ट लिखा, डिटेल लिखा, उसके नीचे उसका एक निमोनिक बना लो कुछ भी, कि अगर मुझे इस टॉपिक को याद रखना है तो मैं कैसे याद रखूंगा। कुछ भी निमोनिक हो सकता है, किसी भी चीज से रिलेट करके वहां पे हल्की सी, देखो ये नोट्स आपको पब्लिश तो करने नहीं है, तो आपको ये शर्म तो आनी नहीं चाहिए कि भाई इसके अंदर मैं अपनी इंग्लिश गलत लिख रहा हूं या मैं इंग्लिश अच्छी लिख रहा हूं। बाहर में जाए इंग्लिश, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। कॉन्सेप्ट अगर आपको क्लियर है तो आप पेपर में बना बना के चीजें लिख दोगे। तो अगर आपको हिंदी, इंग्लिश, हिंग्लिश दोनों मिला के भी अगर लिखना पड़ रहा है, मैसेज वाली जो राइटिंग होती है उसको हिंग्लिश कहते हैं, उसके अंदर भी लिखना पड़ रहा है, लिख दो, अपने निमोनिक्स बनाओ, वो कॉन्सेप्ट आपका क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। इसके पीछे का रीजन ये है क्योंकि जब आप एंट्रेंस दोगे तो एनटीए जब आपका सीयूईटी का पेपर आप बनाएगा वो धीरे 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 कॉन्सेप्चुअली बहुत डीप जाएगा, तो आपके कॉन्सेप्ट बहुत क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए मेरे भाई। तो इसलिए अच्छे से डिटेल नोट्स बना रहे हैं और याद करने के लिए निमोनिक्स वहां पे लिखने ही लिखने आप लोगों को। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों के लिए क्या है भाई, अपना सिलेबस जो है, अपना बोर्ड्स और अपना सीयूईटी का सिलेबस साथ निकाल के रखना है मेरे भाई। हो सकता है कि चैप्टर वन के अंदर बोर्ड्स के अंदर कुछ पार्ट आपका आ रहा हो, कुछ पार्ट नहीं आ रहा हो, और हो सकता है कि वो वाला जो पार्ट है वो आपका सीयूईटी के अंदर वो पूछ ले। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस आपने चैप्टर वन के बोर्ड्स बोर्ड्स के हिसाब से नोट्स बना लिया, वो बाकी का तो बनाया ही नहीं। उसके लिए चाहे भले अभी मत पढ़ो, देखो आपके बोर्ड जब खत्म होंगे तो उसके बाद जो डिलीटेड टॉपिक्स है वो हमें कंप्लीट करने के लिए लगभग हमारे पास 20 से 25 दिन होंगे। तो मेंटली प्रिपेयर रहना कि बोर्ड्स खत्म होने के बाद चीजें खत्म नहीं होंगी, आपको डिलीटेड टॉपिक्स करने हैं। तो वहां पे अगर किसी चैप्टर के अंदर वो टॉपिक डिलीटेड है वो सीयूईटी के अंदर पूछेगा तो वहां पे भले वो स्पेस छोड़ दो, अभी नहीं करना चाहते मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ बोर्ड्स वाले टॉपिक्स पे ध्यान दो, वहां वो स्पेस आप छोड़ दो उसके लिए, ताकि जब आप उस डिलीटेड टॉपिक को कंप्लीट करोगे तो वो जो पूरा चैप्टर है ना, एक सीक्वेंस के अंदर जो चैप्टर आया हुआ है वो आपका कायदे से कंप्लीट हो, क्योंकि चीजें इंटरलिंक्ड होती है फिर हमारी। अब यार ये तो बात हो गई हमारे डोमेन वाले सब्जेक्ट्स की। बात आती है कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और लॉजिकल रीजनिंग का क्या करना है। यार देखो आपको पता है कि ये ऐसे सब्जेक्ट्स है जो कि बिल्कुल अलग हैं, ठीक है, इसका हमारा डोमेन सब्जेक्ट से लेना देना नहीं है, तो इनकी कॉपी तो सबसे पहले आपको अलग बनानी है।
अब यहाँ पे मैं बच्चों को सबसे बड़ी गलती करते हुए क्या देखता हूँ, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के नोट्स का मतलब होता है उनके लिए क्वेश्चन के नोट्स, जो कि बिल्कुल खराब अप्रोच है आप लोगों की। एक बात बताओ, अगर मैं कोई बुक सेट सॉल्व कर रहा हूं तो क्या मैं उसके सारे क्वेश्चंस जो है अपनी बुक के, अपने कॉपी के नोट्स के अंदर डालूंगा, फिर उसका सोल्यूशन लिखूंगा, फिर कोई ब्लैक पेन से क्वेश्चन लिखूंगा, फिर उसका सोल्यूशन डालूंगा? भाई ये स्कूल के अंदर चलता था, ये स्कूल की कॉपियां नहीं है, ये नोट्स है आप लोगों के पर्सनल। और मैथ्स एक ऐसी चीज है जहां पे नोट्स क्वेश्चन के बनाए नहीं जाते, वहां पे कॉन्सेप्ट्स के जो है नोट्स बनाए जाते हैं। भाई अगर आप सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट का कोई, कोई कॉन्सेप्ट समझ रहे हो, कोई फॉर्मूला सीख रहे हो, तो वहां पे आपको कॉन्सेप्ट के नोट्स बनाने हैं। अगर आप, आप अगर क्वेश्चन के नोट्स बना रहे हो, that means आप क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड सीख नहीं रहे हो, आप मैथ्स का रट्टा मार रहे हो। ये रट्टा मारने की चीजें होती है और हमें मैथ्स के अंदर रट्टा नहीं मारना है, क्योंकि अगर आप जनरल, अ, टेस्ट देने का प्लान कर रहे हो इस साल, या फिर आप IPMAT Indore, Rohtak, JIPMAT, Saint Xavier's Mumbai, Christ University, कोई भी एंट्रेंस लिखने का प्लान कर रहे हो, तो वहां पे रट्टा आपका चलता ही नहीं है। तो लॉजिकल रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जब आप नोट्स बना रहे हो ना, तो आपके माइंड को ये बहुत ब्रॉड लेवल पे क्लैरिटी होनी चाहिए कि अगर मैं, अ, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट बना रहा हूं तो उसके नोट्स जो है मेरे सिर्फ कॉन्सेप्ट्स के होने चाहिए। सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर बहुत सारे नोट, अ, जो आपके नोट्स बन जाते हैं, कॉन्सेप्ट्स निकल के आ जाते हैं कि आपकी वन ईयर की कंपाउंडिंग के लिए क्या फॉर्मूला है, टू ईयर की कंपाउंडिंग के लिए क्या फॉर्मूला है, ठीक है। तो ये सारे फॉर्मूलाज आप एक जगह लिखो और उनके नोट्स डिटेल बनाओ सारे, किस तरीके से चीजें सॉल्व की जाती है। हाँ, रेफरेंस के लिए एक आधा क्वेश्चन आप वहां पे जरूर डाल सकते हो, उस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा ब्रॉड लेवल पे क्लैरिटी देने के लिए एक क्वेश्चन की हेल्प आप जरूर ले सकते हो। ये चीज लाजमी है करना, ये चीज समझ में आती है करना। मेरे भाई मैथ्स को रट्टा मत मारना, रीजनिंग को रट्टा मत मारना, नहीं तो एंट्रेंस के अंदर आप कुछ कर नहीं पाओगे। तो भाई डिटेल नोट्स बनाने हैं आपको इसके। हाँ, उसी के साथ में अगर आपको लगता है कि सर ने कोई शॉर्ट ट्रिक बना बताई ही आपको, तो वो शॉर्ट ट्रिक हाईलाइट करके लिखो। यहां पर भी जो आप अपने नोट्स है वो चार कलर से बनाओ, ग्रीन, ब्लू, रेड और ब्लैक, ये जो चार, अ, कलर्स है, इस, इससे आपके प्रॉपर कायदे से नोट्स बनाओ। और उसके बाद जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो, किसी, किसी, अ, बुक को लगा रहे हो, बुक के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हो, तो उसके लिए एक रफ रजिस्टर, मतलब मैं बताऊं तो एक ना ब्राउन कलर का रजिस्टर आता है जो कि बहुत रफ पेजेस होते हैं, वो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड सॉल्व करने के लिए बेस्ट रजिस्टर होता है। उसके अंदर आप कुछ भी खुचड़ पुचड़ खुचड़ पुचड़ करके आपको जो है चीजें सॉल्व करनी है। देखो मैं ना आपको एक बात बताता हूँ, जब आप मैथ सॉल्व करने बैठोगे अभी इनिशियली, तो आपका जो पेज है सॉल्व करने का हो सकता है इतना स्पेस ले रहे हो पेज के अंदर, इतना स्पेस ले रहे हो आप, तो लेकिन धीरे धीरे आपको ये स्पेस कम करना है, क्योंकि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो सॉल्व किया जाता है तो उसके अंदर स्पेस जितना आप कम यूज करोगे, आपको ब्रेन ज्यादा चलाना है, आपको कलम कम चलानी है, आपको ब्रेन ज्यादा चलानी है। मैथ्स और क्वांट के अंदर यही फर्क है।
एंट्रेंस के अंदर आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आता है, तो आपकी अप्रोच उस तरीके से होनी चाहिए, क्योंकि जब आप फाइनल एग्जाम वाले दिन बैठोगे ना तो आपको एक शीट मैक्सिमम दो शीट तीन शीट आप ले लोगे, उससे ज़्यादा शीट वो लोग नहीं आप लोगों को देते हैं। तो आप लोगों को ये देखना है कि कम से कम स्पेस के अंदर मुझे आदत ही अभी से ऐसी डालनी है कि हम अपने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकूँ, हायर मैथ्स के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकूँ, इको के कोई न्यूमेरिकल है उसको सॉल्व कर सकूँ, क्वांट क्वांट के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकूँ, उसके बाद में अपने जो भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन है फिजिक्स केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स को मैं उस कम से कम स्पेस के अंदर जो है वो सॉल्व कर सकूँ, तभी ये आपकी हैबिट अच्छी बनेगी। तो ये न्यूमेरिकल्स कॉपीज के अंदर मत डालो, नोट्स के अंदर मत डालो, ये स्कूल की कॉपीज नहीं है, ये आपके पर्सनल नोट्स है, ठीक है। बात आ रही समझ में? तो प्रैक्टिस वाले रजिस्टर के अंदर जब आप खुद भी खोल के देख रहे हो ना, तो आपको उसके अंदर दिखना भी नहीं, आपको खुद भी आइडिया नहीं लगना चाहिए कि मैं कौन कौन सा चैप्टर सॉल्व कर रहा है। मैं तो मतलब इतने छोटे छोटे छोटा छोटा वहां पे जो है लिखता था, क्योंकि मुझे ब्रेन को ज्यादा चलाना था, मुझे कलम ज्यादा नहीं चलानी है। अगर आप quantitative aptitude logical reasoning solve करते वक्त ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव वहां पेज पे करके देख रहे हो ना, तो भाई इसका मतलब ये है कि आपने तैयारी की ही नहीं है, आप भीड़ के अंदर बहुत पीछे हो। आपको ब्रेन को जो है मशक्कत देनी है अभी से, अभी से तैयारी कराओ, इसकी प्रैक्टिस करो बहुत रगड़ रगड़ के। बात है समझने? उसके बाद last but not the least मेरे भाई, आपको बनाने हैं आपके शॉर्ट नोट्स। मतलब कि अगर मान लो आपके 10 चैप्टर हैं और एक चैप्टर के नोट्स आपके जो है फॉर एग्जांपल 8 से 10 पेजेस के अंदर आते हैं, तो उस हर एक चैप्टर का जो है आपको शॉर्ट नोट बनाना है। वो मैक्सिमम कितना हो सकता है? एक पेज का मैक्सिमम, ज्यादा से ज्यादा हद हो गई तो डेढ़ पेज या दो पेज, इससे ऊपर मत जाने देना। होगा क्या, जब आप शॉर्ट Notes Banaoge आपको ये इनिशियली जरूर लगेगा कि मैं एक्स्ट्रा एफर्ट मार रहा हूं, बट ये जो एक्स्ट्रा एफर्ट है ना, ये एग्जाम के आखिरी दिनों के अंदर आपका बहुत समय बचाएगा। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे वो समय होगा ही नहीं जब आप डिटेल नोट्स पढ़ोगे, आपको शॉर्ट नोट्स पढ़ के निकलना पड़ेगा। और वो शॉर्ट नोट्स जो होंगे मेरे भाई, वो बहुत छोटे-छोटे स्पेस के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ें लिख के आप जो है उसको रखोगे। और जब ये मैक्सिमम पेजेस जो होंगे ना, किसी मान लो आपको पूरी इको को जो है रिवाइज करना, तो आपके हाथ में 25 से 30 पेज के मैक्सिमम बता रहा हूं मैं, 25 से 30 पेज की एक छोटी सी इतनी मोटी सी वो होनी चाहिए बस नोट्स आपके, कि आप अगर एग्जाम सुबह उठे हो, आपको रिवीजन मारनी है सुबह उठ के, आप अर्ली हो या रात को जो है रिवीजन करके सोने, अगले दिन आपका बोर्ड का एग्जाम है, तो आप सिर्फ उस 25 पेजों को पलटो यूं करके और आपके दिमाग में सारी चीजें जो है वो कंठस्थ हो जाए। और मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, शॉर्ट नोट्स बना के होगा क्या, ये शॉर्ट नोट्स आपको डेली बेसिस पे जो है रिवाइज करके सोने की आदत डालनी है। इससे पता है क्या होगा, जब आप डेली बेसिस पे शॉर्ट नोट्स रिवाइज करोगे ना, तो जो सिलेबस बहुत बड़ा दिखता है वो धीरे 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 कम होता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके ब्रेन को आदत पड़ जाएगी कि हाँ पहले पेज पे तो ये था, फिर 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 ये था, तो वो जल्दी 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 उन चैप्टर्स को जो है वो रिवाइज करने की आदत डालेगा। रिटेंशन बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, यहाँ पे चीजें रुकनी शुरू हो जाएंगी, चीजें स्टिक होनी शुरू हो जाएगी यहाँ पे। क्योंकि पेपर के अंदर होता क्या है, गाने चल रहे रील के, ठीक है, पेपर के अंदर तो यही हो रहा है, तो वो चीजें रुकेंगी कैसे यहाँ पे, जब आप शॉर्ट नोट्स डेली बेसिस पे रिवाइज करोगे। ये मैं आपको ऐसा रामबाण दे रहा हूं मेरे भाई, एंड डेज़ के अंदर उड़ा दोगे। और रिवीजन करने के लिए मैं बताऊँ, पैसिव रिवीजन करना शुरू कर दो। पैसिव रिवीजन क्या है? आँख बंद करके चैप्टर वन अगर रिवाइज कर रहे हो ना, तो अपने शॉर्ट नोट्स को दिमाग में डालना कि ठीक है सबसे पहले मैंने ये बात लिखी थी, फिर मैंने ये बात लिखी थी, फिर उसके बाद ये कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट के अंदर ये है, फिर इस कॉन्सेप्ट के अंदर ये है, ऐसे करके पूरे चैप्टर रिवाइज कर लो। हो सकता है बीच में चीज़ें मिस होंगी, इनिशियली मिस होंगी, बट उसके बाद फिर आपको उसको जो है एक्टिवली देखना है कि अच्छा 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 हाँ मुझसे ये सारी चीज़ें मिस हुई थी। पैसिव रिविजन से पता है क्या होगा, आपका खुद पे भरोसा आएगा कि इस चैप्टर के अंदर ये ये कॉन्सेप्ट है, चीजें रिवाइज हो जाएँगी, कॉन्सेप्ट्स माइंड में रुकने शुरू हो जाएँगे। ये एक छोटी छोटी ऐसी चीजें हैं जो बहुत बड़ा सिलेबस है ना हर एक सब्जेक्ट का, ऐसे मुट्ठी में दिखने लगेगा एंड डेज के अंदर। अगले छह महीने ये जो आखिरी की दो चीजें मैंने आप लोगों को बताई है ना, शॉर्ट नोट्स की और पैसिव रिवीजन की, ये करके देख लेना मेरे भाई, और अपनी अपनी रिटेंशन देख लेना और अपना लेवल देख लेना किस लेवल पे आप लोग पहुँच चुके होंगे। सो I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाजत। Till then bye and take care.